हिमाचल प्रदेश हाई कोट के आदेशा अनुसार 23 सदिसंबर को बिलासपूर शहर भाखड़ा विस्ताफितों द्वारा किये गए अवैध कबजों को हटाने के लिए जिलावाव पुलिस प्रशासन कारवाई करने जा रहा है लेकिन उससे पहले बिलासपूर से कॉंग्रेस के पूर्विधायक बंबर ठाकूर के अध्यक्षता में कॉंग्रेसीर कारेकर्टा वस्थानियों लोगों ने चमपा पार्क से उपायुक्त कारयाले तक रैली निकाल कर प्रदर्शन किया इस तोरान पूर्विधायक बंबर ठाकों ने किसी भी हालत में भाख़ा विस्थापितों के कबजे ना गिराने देने की बाद कही हाई कोट के आदेशा नुसार जहां प्रदेश भर में अवैद कबजों को हटाने के आदेश जिला प्रशासन को दिये गए हैं जिसको लेकर बिलासपूर से कॉंग्रेस पार्टी के पूर्विधायक बंबर ठाकोर की अध्यक्षता में कॉंग्रेसी कारेकरताओं सहित स्थानी लोगों ने चमपा पार्क से उपायुक्त कारयाले तक रैली निकाल कर प्रदर्शन किया रैली के बाद उपायुक्त बिलासपूर राजेश्वर गोयल के माध्यम से मुख्यमंत्री जराम ठाकूर, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी और महा महिम राष्ट्रपती रामनाथ कोविंद को ग्यापन भी भेजा गया पूर विधायक बंबर ठाकूर का कहना है कि भाकड़ा विस्थापितों के कबजे को किसी भी हालत में नहीं गिराने दिया जाएगा साथ ही उन्होंने भाजपा के राष्ट्रिय कारेकारी अध्यक्ष जेपी नर्डा सहित, मुख्यमंत्री जराम ठाकूर से विस्थापितों के कबजे को नियमित करने की मांगी है आज हम राष्ट्मती महोदया को परधान मंत्री को और जैराम जी को ग्यापन सौपने जा रहे है कि बलास्तोर के हम किसी भी सहरवासी का किसी भी बाकड़ा विस्थाबीत का मकान नहीं तूटने देंगे, किसके रोजगार के कुठारगात नहीं होने देंगे, किसी का खोक कशीच की, किसी का खोकआ हटाने की कोशीच की, तो सरकार को परसाचन को हमारी लासों के उपर से रोजर को ले जाना पड़ेगा, लेकिन हम वे काम होने नहीं देंगे, और मैं नटा जी को यह जाओना कि आपका देस है, आपका यह जिला है, आपका यह चुनोग सेतर है, ज सिटी चैनल के लिए बिलासपूर से विजय भारदवाज की रिपोर्ट